Hello students, Mosby NCLEX series में आपका एक बार फिर से स्वागत है। क्वेश्चन नंबर है हमारा 179। जल्दी से पढ़िए, स्टार्ट कीजिए और फिर हम इसे सॉल्व करते हैं with rationale. When the nurse is reviewing the record of a client who was recently admitted in a residential psychiatric facility. इतनी लंबी लाइन में सिर्फ एक ही चीज़ काम की है कि एक पेशेंट है जो साइकेट्रिक यूनिट में एडमिट हुआ है और वो भी recently. It indicate that the client was exhibiting akathisia. इस लाइन में से सिर्फ ये शब्द काम का है कि उसे एकेथेजिया हुआ है। एकेथेजिया मतलब आप समझते हैं, मैं और समझाऊंगा। To determine whether this adaptation is still present, क्या ऐसा सिम्टम है जिससे ये पता लगेगा कि अभी भी एकेथेजिया उसे प्रेजेंट है। The nurse should assess whether the client exhibit facial tics, display motor restlessness, maintain a body position for hours and repeat the movement of another person. बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए, repeated movement of another person, ये अनदर पर्सन से कोई लेना देना नहीं है एकेथेजिया का, हटाइए इसे। बॉडी पोजीशन को लंबे समय तक मेंटेन करना, तो कुछ ऐसा वैक्सी फ्लेक्सिबिलिटी जैसा सुना होगा आपने, जिसमें एक ही पोजीशन को घंटों तक बैठ जाता है मेंटेन करके, तो ये भी हो गया गलत। और फेशियल टिक्स, एकेथेजिया मतलब difficulty in sitting still, difficulty in sitting still, एक जगह सिटिंग नहीं कर पाता है, रेस्टलेसनेस हो जाती है, ऐसा एंटीसाइकोटिक ड्रग के साइड इफेक्ट की वजह से भी मिलता है। The right answer is second, motor restlessness. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए शुरू करते हैं next question, question number 180। The nurse recognises that an excellent indicator of improvement in a client with the diagnosis of generalised anxiety disorder. इतना लंबा सेंटेंस, लेकिन शॉर्ट में क्लाइंट की डायग्नोसिस है G A D, generalise anxiety disorder, और इन चारों में से ऐसा कौन सा सेंटेंस है जो बेस्ट इंप्रूवमेंट दिखा रहा है कि क्लाइंट हमारा इंप्रूव कर रहा है जी ए डी से। When the client learn to avoid anxiety, participate in activity, takes medicine as prescribed and identifies when anxiety is developing. सोच लीजिए जल्दी से, इन चारों में से ऐसा कौन सा इंडिकेटर है जो इंप्रूवमेंट दिखा रहा है जी ए डी से। देखिए बहुत ही आसान है, टेक्स मेडिकेशन एज प्रेस्क्राइब्ड। इसका कोई रिलेशन इंप्रूवमेंट इंडिकेटर ऐसा कुछ नहीं नजर आ रहा। अवॉइड एंजाइटी क्या पॉसिबल टास्क है कि हम एंजाइटी को हमेशा अवॉइड कर पाएँ? नहीं, तो ये भी आंसर नहीं है। Participate in activities, identify when anxiety is developing, जब आइडेंटिफाई होगा तभी तो ट्रीटमेंट पॉसिबल होगा। तो assessment is the very necessary कि अगर क्लाइंट आइडेंटिफाई कर पा रहा है कि उसे एंजाइटी हो रही है तो उसकी सीवियरिटी को भी पहचान सकता है और प्रॉपर इंटरवेंशन वो कर सकता है। यानी द राइट आंसर इज 4। बढ़ते हैं जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है हमारा one one eighty one, the nurse is caring for a client with a generalise anxiety disorder. फिर एक और केस आ गया हमारा जी ए डी का, जनरलाइज एंजाइटी डिसऑर्डर का। एक और बात मैं बता दूं, द व्हेन ये क्वेश्चन कंपटीशन एग्जाम में आया हुआ है एज इट इज नर्सिंग के कंपटीशन एग्जाम में। जी ए डी के चेक करने के लिए, जी ए डी को चेक करने के लिए इन चारों में से बेस्ट इंडिकेटर क्या होगा? क्या मेमोरी के थ्रू जी ए डी चेक की जा सकती है, बिहेवियर के थ्रू, जजमेंट के थ्रू या रेस्पॉन्सिवनेस के थ्रू? एक बात मैं बता दूं, ये दो तीन चार ये सभी सही आंसर हैं, बट क्वेश्चन में पूछ रहा है बेस्ट बेस्ट बेस्ट। तो सोचिए कि किससे आप जी ए डी असेस कर सकते हैं। Best best indicator, responsiveness, judgement, memory. सबसे पहले मेमोरी हटा देते हैं, मेमोरी का कोई खास रिलेशन जी ए डी से नहीं लग रहा। जजमेंट भी कर सकता है but not most important. Second और फोर्थ में से बड़ा ही कंफ्यूजन लग रहा है, इन दोनों में से ही आंसर है। लेकिन एक बात सोचिए, रेस्पॉन्सिवनेस, रेस्पॉन्स करना बिहेवियर का ही तो पार्ट है, तो बिहेवियर ही वो बेस्ट इंडिकेटर है जिससे हम जी ए डी या किसी भी प्रकार की एंजाइटी को असेस कर सकते हैं। The right answer is second. Next question, चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, an obviously distraught client arrives at the mental health clinic. देखिए ऐसे कई क्वेश्चन में भी आ जाते हैं जिनका मीनिंग हमें नहीं पता होता, जैसे कि डिस्ट्रॉट। तो चलते हैं आगे, क्योंकि मेरा मानना यह है कि अगर आपको किसी का मीनिंग नहीं पता तो अगली लाइन में जरूर कुछ ना कुछ ऐसा मिलता है जिससे हमें हिंट मिलती है कि इसका लाइन का मतलब क्या हो सकता है। The client is disheveled agitated. तो देखिए यहाँ हिंट मिल गई हमें कि क्लाइंट एजिटेटेड है, इम्पल्सिव है और नर्वस एक्साइटमेंट उसे हो रहा है। तो हमें यहाँ से हिंट मिल गई, आगे चलते हैं। Client demands that someone do something to end this feeling. ये है क्वेश्चन की मेन लाइन कि क्लाइंट किसी को बोल रहा है कि please do something to end this feeling. The nurse identify that the client has, client को क्या हुआ है, feeling of panic, suicidal tendencies आ रही हैं, नार्सिस्टिक आइडियाज आ रहे हैं या डिमांडिंग पर्सनैलिटी है, इस वजह से वो ऐसा बोल रहा है। बहुत आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा फोकस कीजिए। एजिटेशन है, इम्पल्सिव है। सबसे पहली बात, क्या कुछ डिमांडिंग करता हुआ नजर आ रहा है वो, do something to end this feeling? नहीं, डिमांड वो किसी चीज़ की नहीं कर रहा है। नार्सिस्टिक पर्सनैलिटी तो सेल्फ इंपॉर्टेंस, सेल्फ एडवांटेज वाली होती है, ऐसा भी कुछ नहीं शो कर रहा है। और सुसाइडल टेंडेंसी जैसा कोई क्लू नहीं मिल रहा है। सुसाइडल टेंडेंसीज में क्या होता है, पेशेंट हैप्पी दिखाई दे सकता है, अपने बैंक अकाउंट क्लोज करवा सकता है, अपने फ्रेंड्स पुराने दोस्तों से मिल सकता है, तो ऐसा भी कुछ नहीं हो रहा है, तो ये भी आंसर नहीं है। Feeling of panic, feeling of panic, उसे पैनिक एंजाइटी हो रखी है और पैनिक एंजाइटी के समय वो रिक्वेस्ट कर रहा है कि प्लीज़ डू समथिंग, इस एंजाइटी को एंड करो, ख़त्म करो कैसे भी। तो राइट आंसर है इसका वन। आई होप कि आपको आज के चारों क्वेश्चन समझ में आए होंगे। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good luck.